और बिना किसी विशेश अपचारिकता के मैं सीठे सीठे विशे से आप लोगोंको परीछित कराना चाहूंगा और विशे से परीचित कराने में दो परिप्रफिन Y gestation से पहले सांची करना चाहता हूं केल्ली तो यह इन यह जो वैबिनार है यह ज़र्ड वेबिनार है इस्ट्री ऑफ हिंदूस के पर और इसको अभी हमें कॉंट्रीग्यू करने का हमारा विचार है पूर्व के दो-तिन जो हमारे रहे हैं वेबिनार्ज इसको अभिंदूस पे उसमें इतिहास कारों की भाषा उनके द्वारा की गए तक्तूं के साथ तोड़ मरोड और छेड़ थाड़ आदि कई तरह के विशे रहें विशे उसमें रहा है कि युद्यों का आखिरकार इतिहा इस्ट्री कहां है तिहास कहां है वह प्रश्ण रहे हैं इस सब्सक्राइब बहुत सारे जो तुने अबर कर आ रहे हैं तो भाषा उबर कर रही है कि क्या अपने ही विशे को और हिंदूं को क्या सचमुच उनके साथ बिट्टर किया गया है कि नहीं अब ये बिट्रेल शब्द इतिहास कारों को और सोशल साइंसिस के लोगों को ये बड़ा अजीब लिएगा उनको तकलीफ होगी इस बात से लेकिन ये तकलीफ तभी होगी जब वो बिट्रेल शब्द के अपनी भाषा में अर्थों को नहीं समझीगी जैसे वो राश्ट शब्द कार्थ गाउं कर देते हैं तो उससे मुझे जिस तरह की तकलीफ होती है वैसे कि तकलीफ मैं उनको भी चाहता हूँ कि वो अनुभव करें लेकिन क्योंकि हिंदी की प्रिष्ठ भूमी, संस्कित की प्रिष्ठ भूमी, अपनी संस्कित की इसलिए वो विट्रेल का अर्थ तुरंस जो करेंगे वो क्या करेंगे विश्वास भाग, लेकिन आप देख सकते हैं विशे में मैंने कहीं पर जो विश्वास भाग शब्द इस्तिमाल नहीं किया, संस्कित इतनी निम्न कोटे की भाशा नहीं है कि जो इस तरह के शब्दो आपके संदर में मैं विशेश रूट से प्रियोग करना चाहता हूं जो आपको विट्रेल के उस पक्ष से परिचित कराएंगे बिन मंत्रता का मतलब क्या है कि जो उपलब्द तत्य हैं उनको आप किस तरह से मिस इंटरप्रेट कर देते हैं कि जो एस्टैबलिश्ट फैक्ट्स हैं उनको अपनी ही तरह से एक नया मोड आप दे देते हैं और आप ये चिंता नहीं करते कि वहां की संस्टिक के पक्ष क्या रहे हैं आपके दर्शन के पक्ष क्या रहे हैं आपके व्यभार के पक्ष क्या रहे हैं इतने पुराने इप्यास के वह है भिन मंत्रता और दूसरा जो betrayal का मैंने यहाँ पर अर्थ रखता है आप लोगों के साथ और ये historians को और social scientists को जानना चाहिए कि प्रति ज्यापितता का अर्थ क्या है कि जो सिद्ध है उसको भी सिद्ध करवाने का प्रयास करती है सबसे बड़ा उधारण तो जैसे राम का ही है कि राम को ले जाकर के हम पोर्ट में खड़ा कर देंगे कि राम से तू था या नहीं था इस पे बहस करवा रहे हैं क्या ये सच-पूछ इतिहास में ये बहस वाली बाते हैं, आप उनको माननता ही नहीं देगे, और आज आपकी स्थीती क्या हो गई, कि जब सुप्रीम पोर्ट उन्हें स्विकार कर रहा है, तो इतिहासकार का response क्या है, क्या करना चाहिए इतिहासकार को, ये है प्रतिक ज्यापित्ता द्वारका मिल जाएगी लेकिन कृष्ण के उपर question mark आप लगा देंगे ये किस तरह के इतिहासकार है जो हमें कभी JNU में मिलते है या उनसे बाहर के कुछ इसी तरह के जो लोग है वो मिलते हैं और निश्चित रूप से मेरी ये योजना है और मुझे ये करना भी है कि ये जो JNU और इस तरह के इतिहासकारों का एक समू है जिसने हमेशा ही हिंदूं के उपर एक आपशेप रखा है और हमें वो इतिहास पढ़ाया है जिसमें हम लोग अपमाने तरिस्कृत ही होते रहे है ऐसे इतिहासकारों को चुनौती देना मिछे लगता है कि बहुत आवश्यक है ये उसी का एक आज का पाड़ तो इसलिए बिट्रेल शब्द को आप विश्वासगार्थ मत समझेगा बिट्रेल शब्द का अर्थ मैंने आपको स्पष्ठ किया है भिन्द मंत्रता प्रतिक ज्यापितता कृपया इस अर्थ को ध्यान में रखेगा नहीं तो फिर वही होगा कि आप रिलिजन का अर्थ धर्म कर देंगे और धर्म को अर्थ जब आप रिलिजन में बांटने की कोशिश करेंगे तो वो फिट नहीं बैठी तो ऐसे इतिहासकारों की सोच को उनकी सेल्फ राइटनेस को उनकी एरोगेंस को चुनौती देने के लिए इस तरह के सेमिनार्स की मेरी योजना है और यह continue रहे इसमें चार लोग जोड़ते हैं छेट जोड़ते हैं बीस जोड़ते हैं मैं उससे चिंतित नहीं हूँ लेकिन यह अवश्य यह आवाज मैं ज़रूर उठाना चाहता हूं कि हमारा इतिहास है कहा है आज तक वो इतिहास लिखा कहां गया कुछ तो बताया जाए कि यह हिंगों का यह इतिहास है तो खेर यह विशे की बात थी अब मैं आप लोगों के सामने दो एक बातें रख करके मैं मंचपर संजीव घारू जी को जो की डारेक्टर है महरशी वाल में की हजिसर्च कांसिल के उनको स्वागत के लिए आमंत्रित करूँगा लेकिन उससे पूर वो दो बातें जो स्लाइड में आप लोगों ने मेरा खाल है पढ़ी लीग होंगी लेकिन फिर भी मैं उसको आप लोगों के लिए पढ़ना चाहूँगा हिस्टोरियन को ऐसे संस्कृतिस्ट मैं तीन रूपों में देखता है एक तो वो की ऐसे डूर कि वो करता के रूप में कर क्या रहे है दूसरा इंजॉयर जब मैं देखता हूँ ऐसे लोगों को हिस्टोरियन्स को और अच्छे बड़े प्रतिष्टित हिस्टोरियन्स को कि वो किस तरह से अपनी पावर को अपने सीट को इंजॉय करते हैं संस्कृत के जब मंत्रों पूंके सामने राष्ट के मंत्रों को सामने रखए है तो उन्होंने अपना नम स्ञ Billie वेट एराउंड उस थिती का उप्योग करते होने का अरे राष्ट कुछ नहीं होता वो गाउं गुद देते हैं बहुत बड़ी आप हमसके रह गया कि यह हिस्टोरियंज ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हम तो बड़ी क्रिटिकल वीजनिंग में विश्वास करते हैं हम तो जी से विशेश रूप से आकरह करूँगा तीसरे जो उनका पक्ष है वो है नौर का कि वो कितने तत्यों को जानते हैं और किस रूप में जानते हैं क्या वो सर्वग्याता हो रहे हैं जब वो इस तरह के इतिहास में तत्यों को इंटर्प्रेट करने लगते हैं तो मुझे लगता है कि यह तीन पक्ष हमें ध्यान में रख करके इस सेमिनार को आगे बढ़ाना है लेकिन दो कूटेशन पढ़कर के मैं संजीव जी को मंच परामंत्रित कर रहा हूं के मुंशी जी कनहया लाल माने मुंशी जो है केशे से वकील रहे हैं लेकिन बहुत बेहतरीन इतिह बहुत कम लोगों को पता होगा उन्होंने इतिहासिक उपन्यास लगभग 35 के करीब लिखे हैं अगर आप उनको पढ़ें तो आपको पता लगेगा कि इतिहास वस्तुतर लिखा कैसे जाना चाहिए गड़ कुंधार देवी दुर्गावती रानी दुर्गावती सोमनात कितनी सारे उनके उपन्यास हैं और कोई ऐसा अप्रमानिक उपन्यास उसमें आपको देखने को नहीं मिले लेकिन हिंदी वालोंने निकाल कर हाशिय भी नहीं रखा उनको बिलकुल ही प्रिस्प्रित औ और निकाल दिया हूं लेकिन फिर भी मेरा आग्रे रहेगा कि यदि आप दुगों को कभी मॉठा लगे तो ऐसे व्यक्ति को डॉक्टर कनहिया लाल मानिक लाल मुंशी के कुछ एक उपन्यासों को तो जरूर आपको उनके एक पंती है वो conclude करते हैं क्या कहते हैं In conclusion, I would like to say that Windu's indifference to our own history has been invitation to corners to write our history यह उनकी पीड़ा है यह तकलीफ है और यही indifference जो है इस indifference को हटाने के लिए यह webinars यह seminars करने की आवश्यक्ता है दूसरी एक बात में quotation और आप लोगों के साथ share करना चाहता हूं Matlock in his India once ruled America, age 170 के यह हो कहते हैं The one and the only reason why we don't know about India's true role in human history is our self-imposed ignorance of Indian mythology, history and traditions यह है तो यह इन दो पंक्तियों के साथ मैं आमंत्रित कर रहा हूं संजीव घारुजी को जो अपना स्वागत प्रशन हमारे आज का जो प्रेजिदेंशल एड्रेस है पद्म श्री काशिनात्म जिदाची के लिए eminent historian है और हमारे जो resource person है श्री नीरज अत्री की डारेक्टर है Council for Historical Research and Comparative Study अंश्टूला के और उनके उपर commentator आज के रहेंगे पंच्पूला से वह भी हमारे साथ प्रें हुए हैं तो मैं आमंत्रित कर रहा हूं संजीव घारुजी को कि वह आज हमारे सभी अतिखियों का स्वागत करें और उसके बाद हम आगे का वक्ता को सुनने का कार्य आरम करें श्री संजीव घारुजी दन्यवाद डॉक्साब दन्यवाद मैं आज के इस वेबिनार में जो की तीसरे भाग है हमारे इस श्रिंखला का जो डॉक्ट साब के मार्क दर्शन में शुरू हुआ मैं आज सबसे पहले स्वागत करना चाहूँगा निरेजत्री जी का जिनका उद्भोधन उनका वैचारिक मार्क दर्शन लगातार पिछले कई भागों में हमें मिला और आज भी उनका मार्क दर्शन और उनके से बहुत कुछ सीखने को हमें मिलेगा निरेजत्री जी जो पति भागी आज जुड़े हैं मैं उन सब को भी बताना चाहूँगा कि निरेजत्री जी के जो फैन फॉलोइंग है वो हजारों में लाखों में लोग उनको सुनने लग गए हैं सुनते हैं और बेसबरी से इंतजार करते हैं कि निरेज जी कब क्या नई चीज बताएं ताकि यह जो पूरा नैक्सस बना हुआ है उनके खिलाफ वो युवा जो सोशल मेडिया प्लेट्फॉम पर हैं उनके खिलाफ वो कारवाई कर सके इस प्रकार की चीजें वर्तमान में चल रही हैं मैं स्वागत करना चाहूंगा डॉक्टर महेश कॉल जी का मुझे सववाग्य प्राप्त हुआ था कश्मीरी हिस्ट्री पर उन्हें सुनने का और उनको सुनकर जो आनंद और जो ज्यान वर्धन हुआ उसके लिए उनका अभार्वी पर कट करता हूं मैं है आज भी प्राप्त होगा उनका बहुत बहुत स्वागत और मैं हिर्दे की गिराईयों से स्वागत करना चाहूंगा कि हमें आज अध्यक्षिय भाशन के रूप में जो पंडिता जी के आशिरवचन तुन्ने को मिलेंगे और उनका वैचारिक मारत दर्शन उनका अनभव यहां सभी प्रतिभागियों को लाभानवित करेगा तो मैं ज्यादा अप्चारिकताओं में ना जाके मैं डॉक्टर अशितोष जी को निवेदन करूंगा कि कारेकरम को ह आपने बड़े संशेप और सठीक रूप में सभी का स्वागत कर दिया है और नेरे पास सिर्फ दो एक बातें करें मैं मंचपर श्री नीरज अत्रीजी को आमंत्रित करूंगा समाने रूप से जब हम इतिहास की विकलितियों के बाते हैं तो उसमें पांच चीजें होती है एक तो टाइम फेक्टर टाइम से मेरा अभी प्राय है कि जो वेस्ट में टाइम का कंसेप्ट रहा है वो लीनियर रहा है जबकि हमारे भारती संस्टी में वो टाइम जो है चीजें हैं अगर आप देखें तो लीनियर टाइम है कितने यूग बीट गए और कितनी बार वो यूग बीट गए लेकिन वहां तो आप पैदा हुए और मरने तब और उसके बार जो है जब तक आप अन्तिम जच्मन डे तक आपका काम चलेगा उसके बात नहीं चलेगा मुझे एक मिनट वो देखना पड़े गए स्लाइड आपको मैं अभी देखता हूं क्योंकि मैं हांची दूसरा है लॉस ऑफ रिकॉर्ड कितने पुराने इतिहासों में हमारे रिकॉर्ड और आर्पियोलोजिकल एबिदेंस खत्म हो चुगे हैं जैसे कि मैंने बच्पन में पढ़ा कि नालियां बड़ी अच्छी थी वहां का इसीवरे सिस्टम बड़ा अच्छा था उसके इलावा वह तो कुछ होगा संस्किती क्या थी सारा का सारा जोर किस पर चला गया कि नालियां कैसी बनी वी क्रॉस थी और नहांके ऐसे थे बाकि सब बढ़ा चला गया रूल और चौती बात जल्दी से मैं कर लूँ हिस्टोग्राफी हैंडल बाइद इंगेश्ट प्रफेशनल्स जिनका अपना अपना था जो डॉमिनेट करना चाहते थे जो इस अगेश्ट की सारी धारा को बदलना चाहते थे या इस कह लिए कि हमें हमारी प्रकी से ही उपाड़ देना चाहते और यही हुआ आज कर देता है कि यह होता हिंदुस्तानी होना क्या होता है क्या बात है और आखरी जो मैं बात कहके अपने बात को गिराम दूंगा इस्टी क्रोनॉलोजी कि साइट एंड सेक्स्ट कितनी तेजी से वह ने उन्हें सारा कुछ फिक्स कर दिया कि जो वेद थे वो 1200 साल पहले लिखे गए 24 साल पहले लिखे गए और करके सारा काम ख़तम कर दिया क्योंकि वो सारा कुछ बाइबलिकल फ्रेमवर्क में लिखा जाना था इसलिए वो सारा कट दिया तो एनिवे आप यह नीचे की पंक्ती एक बार पढ़ करके फिर हम आगे च अब यह एक शब्द ऐसा है जो मुझे बहुत चुकता है कि जब आरियन को रेस कह रहेते हैं आरिश्ष्ट व्यक्ति के लिए तो प्रियोग होता है लेकिन कहां पर रेस के रूप में हो रहा है तो मैं ज्यादा चीजे ना कहते हुए आमंत्रित कर रहा हूँ नीरे जत्री सब्सक्राइब को जो डारेक्टन है और हिस्टॉरिकल रिसर्च एंड कंपरिटिव स्टेडिश के वह अपना बक्तव जो है लगए तीस अंतिस मिनट देंगे उसके बाद कमेंट करेंगे में हिए और उसके बाद प्रेजिजेंट लगए कोश्चन आंसर मैं इसको बंद कर सब्सक्राइब को नमस्ते हैं जी मेरी आप में से जो मुझसे बड़े हैं उनके लिए सम्मान और आशुतो जी का विशेश्ट से सम्मान है कि वह ऐसा हमें अफसर प्रदान करते रहते हैं कि हम आपस में चर्चा कर सके और संजीब घारू जी ने जो यह बीड़ा उठाया ह है हमारे समाज में समस्ता लाने का जिसके विरोज में जिसके गेंस्ट इतनी सारी पूर्सेस काम गर रही है तो उनको भी कोटी-कोटी नमन है मेरा और थोड़ा गर्व का भी अनुबफ करना हूं यह आपर के पंड़ता जी जैसे एक ज्यान विद्विक्ति से आज मुझे क सभी को मेरा नमस्कार है यह जो टॉपिक हम आज डिसकस कर रहे हैं कि जो किस तरह से हिस्ट्री को और हिंदू को बिट रही किया है इसमें वैसे तो आजकल एक बड़ा चर्चा में ही चल रहा है कि जैसे राम मंदिर बनना शुरू हुआ है उस से जो सो कॉल्ड इस्टैबि लगे हैं कि अभी जब डॉक्टर आशुतोष आपसे बात कर रहे थे उन्होंने दो तिन बाते कहीं जो आज के हमारे संदर में बड़ी इंपोर्टेंट हो जाती है उनका कहना था कि किस तरह जान बूच के डिस्टॉर्शन लेके आते हैं कि फैक्स वही हैं लेकिन उनको त लेकिन जो अगर मैं सिर्फ राम जरुपनी वाला एक्जांपल लेके बताऊं तो जो चीजें कोट के पास हैं जो नायलाई ने जिनको देखके अपना जो निर्णे सुनाया है वो सारी की सारी के नितिहासकारों के पास भी थी वो जानते थे के नीचे मंदर है लेकिन क्यों कि उनका इसलिए उन्होंने उसको डिस्क्लोज नहीं किया तो एजिंडा क्यों था वो थोड़ा सा अगर समय मिला तो हम उसके भी चर्चा कर लेगे लेकिन मैं चाहूंगा यह कि मैं पहले अपना विशे खतन करके थोड़ा जल्दी ट्राइं करूंगा और फिर कुस्चन आ अवार्ड वापसी क्या था कि हम अवार्ड वापिस कर रहे है और एक ट्राइड टेस्टेड फॉर्मुला जो पिछले साट-सतर साल से हमारे देश में चल रहा है वो है कि आपने अगर किसी को बदनाम करना है तो एक जोंड़मन आते हैं जिन्हें सो कॉल्ड एलेक्षिंस क कि वह एक इस तरह की आवाज उठाते हैं कि जो बताया जा रहा है क्योंकि हमारे अकॉर्ड नहीं है इसलिए वो गलत है और यह आज नहीं होना यह पहले से लिए रहा हूं जो आज से लग्दम साल पुराना है कि 1984-1985 में अर्चेयलोजिकल सर्वेय और इंडिया को तो मिनार के आसपास कुछ खुदाई कर रहा था को जोंके वरकर थे लेवर काम करने थे एक दिवार का थुड़ा सा हिस्सा गिरा उसमें देखने को मिला के हिंदू देवी देपताओं की मूर्तियां है इन्हें उल्ट कि 1984-1985 में आज ऐसा इंटरेंट नहीं था कुछ भी नहीं होता था और जो सोर्सें आफ इंफरमेशन थे उनके बड़ा स्ट्रॉंग होल्ड होता था सत्ता करते अब सत्ता से हम कभी-कभी यह सोच लेते हैं कि सरकार के चाटुकार हैं जो सरकार का पूरा एको सिस्टम है व लेकिन चांस यह हुआ कि अरुन शोरी जैसे एडिटर थे उन दिनों में जिनों ने हिम्मत की कि हम जो समाज में डिस्कूर्स चल रहा है उसके अगेंस्ट भी हम जा सकते हैं जो कि एक जर्नलिस्ट को कर नहीं जहीं है तो जब यह खबर चाट थोड़ा सा शूर मचा हमारे देश में कि इसका मतलब है कि पता नहीं कुछ और वीचे पाया गया है और फिर इसके कुछी दिनों बाद शायद यह अगस्त 1985 की घटना है मत्हुरा में कुछ लोगों ने मिलके एक समिती बनाई कि जो कृष्ण जन्मन भूमी है जिसे हम टेरा केशवरा मंदिर भोते हैं जिस पर आज मस्जिद बनीगे है कि हमने उसको भी छड़वाना है तो उसके लिए समिती बनाई गए कि रामन जो बाबरी धांचा गिरने से पहले की बाता था तो यह भी समाचार पत्र में चप गया कि इस तरह से लोगों ने समिती बनाई है तो अब लेटर टू एडिटर उन दिनों सिरफ लेटर टू एडिटर ही होता था जो आम किसी विक्ति के आज में से फावर होती थी लेटर कुछ लोगों ने लिखे और इंडियन एक्स्पेस को टाइम्स अफ इंडिया को धन्यवाद देना शुरू किया कि कम से कम किसी ने बात बोलनी तो शुरू की है त अब यह आवास दबाना जरूरी था तो मैठेड वह ही उस किया गया जो आज यूस किया गाता है कुछ एमिनिट हिस्टॉरिंस से जिनों ने बारा लोगों के नाम थे जिनोंने मिल के चिट्थी लिखी इंडिया को कि आप यह जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं इन बारा मे से प्रमुख से रॉमिला था पर और विपिन चंद्रा बहुत बड़े बड़े नाम है हिस्ट्री के फीड़ में हमारे देश में कि अब आपके साथ शेर करता हूं थोड़ा साइस का आइशा है जो मैं आपके साथ शेर करना चाहूँँगा अब इसमें आप देखें कि उनकी जो लेटर है उसके मैंने कुछ उन्च लिया है सिरफ इसमें कि डेरा केशव राय टेंपल वस बिल्ट राजा बीर सिंग देव उन्देला देविं जहांगीर्ज रेंग निश्यासी की लेटर है दो अक्टूबर उनिश्यासी की टाइम्स ऑप इंडिया पो लिख लिए जब भी असार जूंट बनाया लाता है उसमें दो चार लोगी प लेकिन जहांगीर्ज में बना था ताकि एक आम आपनी के मैंने मैसेज जाना चाहिए वो यह है कि जो मुसल्मान थे जो मुगल रूलर थे वो अच्छे थे और उन्होंने इसको बनाया अब अगर हम इस एक सेंटेंस को एनलाइज करते हैं तो इतना तो बिल्कुल ठीक है कि राजाबीर सिंग मंदिला नहीं बनाया था लेकिन सवाल यह उठता था कि उसी जगा पर क्यों वह मंदिर बनाया था अब आज से 400 साल पुरानी खटना है लेकिन जब 1986 में रॉमिला थापन यह लिखा था तो उसके पास आर्चेयालोजिकल रिकोर्ट्स प्रेजेंट थी क्योंकि क्यामिनिंट है हमारे देश की और यह जो जगा है जहां पर क्रिश्न जन भूमी मंदिर की बातन करते हैं इस पे आर्चेयलोजिकल सर्वे अफ इंडिया ने जो खुदाई शुरू की थी वो उननीसमी सेंचरी में शुरू हुआ थी अलांकि तब संस्था के रूप में आर्चेयलोजिकल सर्वे अफ इंडिया नहीं होता था लेकिन कुछ अंग्रेज अफसरों ने यहां पर कर रहा हूं कि 1913 में उसी जगात पर एक इंस्क्रिप्शन मिला है उस इंस्क्रिप्शन को गा जाता है स्वामी महाक्षत्रफ शोडश जो यह बताता है कि वहां पर वासुदेव की नाम का मंदिर आज से लगभग 2100 साल पहले भी एक्जिस्ट करता है लेकिन अब आप उनके सेंटेंस के साथ मैच करेंगे तो आपको लगेगा के तो मुगनों के समय में बनाया गया मंदिर था उसके बाद अब 1913 से आज 100 साल से उपर और हो चुके हैं आज वहां पर एक दर्जन से ज्यादा और इस तरह की शिला लेक हमें मिल चुके हैं जो यह बताते हैं कि वहां पर डेरा की साल का मंदिर 2000 साल से पुराना था अब उनका अगला सेंटेंस क्या था इस लार्ज टेंपल सुन बिकेम एक्स्ट्रीमली पॉपुलर और एक्वाइड कंसिडरेबल वेल्थ और जेब इस तेंपर दिस्ट्रॉइट तुप दवेफेज भूटी एंड़ एंड़ एंड़ा में सब्सक्राइब हमें समाझने की जरुवत क्या है कि पहला काम जो यह करते हैं वही होता है कि अब मंदिर तोड़ा या उसको तो डिनाई नहीं कर सकते फिर उसके ऊपर इंफर्मेशन को फिल्टर कैसे किया जाते हैं तो पहला प्रेटर होता है कि आप यह दिखाएं कि जो इतना नीच काम किया जाता था मंदिर और मूतियां तोड़ने का इसका मजभ से कोई लिंक नहीं था यह तो पैसा लूटने का काम था कि राजा आप ऐसा लूटा करते थ इसलिए उसने भी वहां पर क्योंकि यह मंदिर बहुत पॉपुलर हो गया इसमें बहुत सारा पैसा आगया इसलिए औरंजेव ने इसको तोड़के इसपे इदगा बना दूए अब इसमें हमारा कुस्च्चन जो होना चाहिए कि औरंजेव ने एक फर्मात जारी किया था नौ अप्रैल 1669 में उसी की अपनी एक बारों में हमें मिलता है इसमें उसने अपने जितने सूबेदार थे सब को कहा था कि तुम लोगों ने काफिरों के सारे तोड़ देने मंदिर सिर्व मंदिर नहीं जितनी वेद शाला तो अब सवाल ही उठता है कि जब उसके सारों के तोड़ने को बोल दिया इसमें वो भी थे जिनके पास कोई पैसा नहीं है तो फिर आप यहां पर अंगल क्यों लेके आते हो क्योंकि यह उनका ट्राइट एक ट्राइट टेस्ट है कि आप यह शो करें कि मजब का इसमें हो जाते हैं जो हमारे देश के लोगों को समयना बड़ा जरूरी है हम अपने अपनी जो दृष्टी अपना जो लेंस है उससे सारी चीज़े देखने और समयने की कुशिश करते हैं जो इक तरह से तो खीक भी है लेकिन जब आप इस्लाम और क्रिस्चैनिटी जो समय सब्सक आपको उनके लेंस से समझना पड़ेगा अब हम यह बताया जाता है कि रमजान का महीना बड़ा पवित्र होता है क्योंकि इसमें वो रोजे रखते हैं बुखे रहते हैं तो हमारे मारे यहां पर स्वच्चितार खी जाती है इसी तरह का बोलुक्त तो आपको यह जानना च और इसके अलावा सिर्फ एक मंदे मीधा 1699 में वो परमान जारी करता है और अगले 36 साल तक यानि 1705 तक लगातार पूरे देश में जहां-जहां पर पॉरंजेव का राज है वहां-वहां पर जहां हो सका इन्होंने मंदिर तोड़े हैं तो वैत्वाला एंगल इसमें यह ज करता है अगला काा करते है आगलाकी फेल्टर लगाया नाथ है ओहीं वहिर्क स्का जितथए में क्या लिका इस एक्श car it have been politically motivated या ध्यांदीजे माइट है वी फिल्टिकली गोटिवेटेट एस वेल फिर इसका कारण कहा बताते हैं for at that time when the temple was destroyed he faced problems with bundela's as well as अब इसमें आपको सब्सक्राइब है कि जब यह जो राजा की कंसेप्ट है तो हमारे देश की और अब रहामिक प्रेलिजन्स के इस्लाम और किस्टैनिटी की बिल्कुल अलग है क्योंकि हम मुगलों की बात करें तो मैं सिर्फ उसी तक इसको सीमित रखता हूं यह जब इनों में सत्ता पे कब्जा किया था तो उसमें इनका कोई यह परपज नहीं होता था कि हमने प्रजा का भला गरना को गारे कोंसेप्ट है इन इस तरह ते सूरज जो है उपनी उर्जा देता है लोगों हो ताकि जीवन कोको पल्लविद कि मैं रखना के प्रजढ या जहन बनता है और तुमने बच्चाँ की तरह इन और व्हान रखना है उनका पालनो कोशन है लेकिन ये लोग जब आये थे तो इन्होंने कब्जा किया हुआ था इसलिए पूरे देश भर में इनके विरूद में बगावत होती रहा और दूसरे जो मुसल्मान ला जा थे वो इतको हरा कर काबिजवना चाहते तो बहुत सारे मुसल्मान थे जो इसकी बगावत करते थे ल लेकिन अब इन लोगों को हिस्ट्री नहीं पता है वो इतनी बात से स्पेशली हिंदूस बैक्फूट पर आ जाते हैं कि अच्छा भी जो बुंदेले थे वो उनके साथ बगावत कर रहे होंगे तो राजा था उसले बंदर तोड़ दिया बंदेलों की जो बगावत थी वै बंदेलों ने मुगलों के साथ 1635 में जो इनकी मेजर बगावत थी राजा थे जुठार सेंग और च्छा मद्यप्रदेश के अंदर जो एरिया वहां पर मद्यप्रदेश उत्तरप्रदेश यह काफी बड़ा एरिया था जहां पर बंदेलों ने बगावत कि थी 1635 में शाह जहान ने इस राजा को मार दिया था और जो उनकी महिलाएं थी उनको अपने हरम में लगाए थे इसमें एकना हमारे समाज पे लेबल लगा जाता है कि तो सतीप्रथा वाले से अपनी महिलाओं को जलाया करते यहां आपको बताना बड़ा ज़रूरी है कि जब करते हैं सतीप्रथा के लिए तो आज क्योंकि समय कम है तो आज मैं उसकी चर्चा नहीं कर रहा जाता था उन्हें पता था दो चीज़ें पहली चीज़ यह कि यह जो हिंदुक्षत्रिय लड़ते थे उन जैसे इनके पास code of ethics नहीं थे यूदिके नियम नहीं थे कि महिलाओ को उठाकर उनके बलातकार भी करते थे आज भी करते हैं और फिर उनको गुलाम बंडियों में ले जाके बेच देते थे इसलिए जोहर प्रसा शुरू ही और दूसरा जिसे नेक्रोफीलिया कहा जाता है कि इन लोगों को यह भी परमिशन है कि लाश के साथ भी दुश्करम क किया जासे कि इसलिए महिलाएं अब मरने के तो बहुत सब्सक्राइब जलने वाला ज्यादा पेंफुल है लेकिन इन जान पूछके उसे चुनती थी क्योंकि उनको अपनी असमेता उनको अपना जो संबान था उनको ज्यादा प्यारा होता लेकिन इस केस में जुझार करता था उसके लिए बहुत सारा elaborate rituals होते थे महिलाएं अपने पंजों के निशान वहां लगाती थी कलाई का निशान छोड़ती थी और फिर जोहर गरती तो इन महिलाओं को बिचारी को उतना समय तो मिला नहीं कि उन्होंने कोशिश की कि जो इनके पास कटार थी जो उसके बाद जो दूसरा rebellion था 1661 में राजा चंपत राय होते थे उस समय पर लेकिन वह भी 1661 में खतम हो चुका था शुरू तो पहले हो गया था लेकिन 1661 में खतम हो गया था तो वह वाल अब यह एक प्लासिक केस है जिसे कहते है कि गोड़े को गाड़ी के आगे बांगने क सब्सक्राइब हो चुका था उसके उपर अल्जाम लगा जा रहा है कि क्योंकि वह rebellion था इसलिए मंदिर को तोड़ा गया था अब जाट सरफ मत्वरा में नहीं थे जो पूरे हा पूरा उत्तर भारत है मंध्य भारत है इसमें जाटों ने बहुत लाईयां किया मुसल्मानों साथ और यह जो जाट rebellion अब शुरू हुआ था वो हुआ ही इसलिए था कि इन्होंने मंदिर तोड़ने का फर्मान जारी किया तो फिर से उल्टा काम मिर रहे हैं कि जाटों का जो rebellion है फर्मान आने के बाल सुरूआ कि तुम हमारे मंदिर कैसे तोड़ सकते हो तब यह बगावत ज इस्टारी इंस क्योंकि यह यह उस टाइम की बात नहीं जब इंटरण नहीं था मेरे जाब में भी रिसर्च करके जान नी सकता था किया है तो इनको लगा था कि इनका जूट चल जाएगा लेकिन अब चलता नहीं आँ अगला देखिया अगला फिल्टर क्या है इट शुद भी रिमेंबर्ड एट मैनी हिंदू टैंपल्स वर अंस टॉच्ट द्यूरिंग और जब्स रेंड इवन सब्सक्राइब को यह कहीं पर यह दिखाता है कि दिखो यह लैंड ग्रांट दिया गया है कि हमें समझना यह है कि कभी भी मुगलों की जो रिट चलना बोलते हैं कि उनका पूरे का पूरा परमान एक्सेप्ट नहीं क्या जाता था सब जगा पे हंडर्ड परसे तो बहुत सारी ऐसी पॉकेट्स होती जहां पर इनका रूल चलता ही नहीं तो वहां पर अंगर मंदिर बन भी जाते हैं तो और जेब की विशेष्टा नहीं है वह हमारे पूर्वजों की विशेष्टा थी कि जो कनवर्ट नहीं हुए इनसे लखाता लटते रहे और और जेब की होते हुए भी उन्होंने मंदिर बन अच्छा इसके बाद दूसरा जो यह काम करते हैं यह तो मैं समान लेते हैं तो बुद्धों को भी तो बहुत होगी तो हिंदू ने बहुत जारा प्रताड़ित किया है उनका भी बहुत ज्यादा शोशन किया गया है और बहुत सारे स्टूपों को जलाया गया है आजकल एक फैशन बना यह बताना कि 16,000 बुद्धिस्ट स्टूप थे जिनको तोड़ दिया गया जा गया है अब यहां इन्होंने ऐसा बतानी की कोशिश की कि हिंदू थे जो उन्होंने बुद्धिस्टों को भी प्रताड़ित किया फॉर स्पेशली इसमें नाम जो सबसे ज़्यादा लिया जाता हो फुश्यमित्र शूंग का उसने क्या था उ कि इसमें क्या करते हैं कि सिरफ एक घटना से ऐसा बताने की कोशिश करते हैं कि बुद्दिजम पूरे देश में फैला था लेकिन पुष्यमित्र शूंग के समय पर ही जो वारूत मॉनस्ट्री है और जो सांथ चीज्टू वैवू बने हैं उनका जो रेनुवेशन है वो किया गया है लेकिन इस बात को कोई नहीं बताता है कि पुष्यमित्र शूंग ने कभी भी ऐसा नहीं कि उसने बुद्दुस्ट और यह जो एक्जामपल दिया जाता है कि हमने सर काटने के लिए नाम दिया था पिछली बार एक डिसकेशन में बता चुका हूं कि किस तरह से चु लेकिन कभी भी उसको इसकी प्रिशन सानी की गई कभी उसको यह नहीं कहा गया कि इसमें उसके मंदर को तोड़ा तो यह अच्छा विक्ति माना जाएगा कि इस्लाम और क्रिस्ट्यानिपी में दूसरे के जो कुजा स्थाला उनको तोड़ना उनको नश्ट करना वो एक गर्व की बात मानी जाती है आप चौदासो साल का इतिहास देख लें इन चीज़ा गर्व से लिए बात बताता हूं कि हमारे यहां पर यह परंतरा कभी नहीं तो उसमें कई लोग फिर से सवाल उठा जेते हैं यह तो जी शूट हो रहे हैं यह तो ब्रामणी का रियाक्शन इसका सबसे अच्छा सबूद जो हमें मिलता है आज से लगभग एक हजार साल पहले महमूद गजनवी आया इंडुस्तान में मंदिर तोड़े बॉदस्ट तूप तोड़े उसने हर तरह का विनाश किया इसके साथ उसका क्रॉनिकलर आता है अलवे रूनी अब वो इस्लाम की दुनिया से चलका है जहां पर मजब के नाम पर तोड़ फोड़ करना लोगों के मंदिर तोड़ना मूर्तियां तोड़ना एक कॉमन बात है और आपको यह ध्यान मिटना है यह वो टाइम है जब जतना एशिया एमिडलीस्ट एशिया वो ज्यादा तर बहुत मत से ओध्रूथ था और उन्होंने बुद्धिस्ट मंदिरों को बुद्धिस्ट जो स्थल थे उनको तोड़ा था वो यहां के स्पेशली क्या बता रहा है कि हिंदुस्तान के जो लोग है अगर उनका आपस में कोई भेदभाव है तो उसके बारे में चैर्चा करते हैं और तरहां तरहां की कोषिश करते ऐते हैं वो इसे बड़ा अपनी कि इसके लिए उपनी जान और माल को खत्रें में डालते कि उसने क्या देखा था जाते हैं मंदिर तोड़ देते हैं जो मुसल्मान हैं लेकिन यह लोग कभी नहीं ऐसा करते हैं अब यह अपनी किताब में लिख रहा है तो हमें कम से कम यह मानना चाहिए कि ना तो आरह समाजी ना भक था ना उसंगी था और इस तरह के जितने भी लेबल यह आजकर लगाते ना यह वो ब्रामनिकल रियक्शनरी था कि कुछ और एक्जामपल है मैं इनको स्किप कर देता हूं कि मैं में इस इस इश्यू पर आना जाता हूं अब यह जो सब किया गया है हुआ कि यह क्या गया राज आश्रस से के जो दर्बारी स्टोरिं थे उन्हों ने किया अब दर्बारी स्टोरिं किसके थे और क्यूं किया कब से शुरू होता है तो उसका एक्जामपल आधके साथ शेर करता हूं क्टबासा स्किप कर आँग क्योंकि बड़ी उसने अपनी किताब लिखी है क्योंकि उसे पता था कि वह इस्लामिक इतिहास में बहुत बड़ा कांव कर रहा है हिंदुस्तान में जाके वहां पे काफिरों को उसने कनवर्ट करना है तो स्पेशली अतनी किताब में लिखता है कि 800 हिजरी में यानि 1398 में मेरे मन में यह चाउट उठी कि मैं काफिरों से लड़ूगा और इसलाम का चैंपियन बनुगा और इसके लिए मैं गाजी बनुगा और अगर तो मैं मर गया तो मैं शहीद कहला हूँगा और अगर मार दि लाकर कि इसके लिए उसमें सुचा कि मैंने जिहाद करना है लेकिन उसको कंफ्यूजिं ये था कि ये अधितिंग काफिरों पर करें दिस्टर्विंस आ रही है तो इसको सिरफ इतना था कि जो हमला करना है वो चीन के काफिरों पर करें या हिंदूस्तान के मुश्रिकों पर करें जो मूर्थी कुझा करते हैं उनको जिनरली मुश्रिक या पॉलिथीस्ट कह दिया जाता है तो फिर आगे वो बताता है इन दिस मैंटर आई सोट सॉटर ओमन फ्रॉम कुरान के मैंने देखना था कि यह अच्छा शगुन है कि बुरा शगुन है कि मैंने कुरान खूली और कुरान में जो आयत निकली वो है वो प्रॉफेट में वार अपन इंफिटल्स एंड अन प्रॉफेट की यह वाली आयत उसके सामने निकल कि आते हैं अब यह किताब है जिसमें से मैं रेफरेंस आपके सामने कोट कर रहा हूं कि अब उसने क्या किया अब क्यूंगी जिहाद करना है उसने अपने गांडरन से उनको त्यार करना शुरू मुआ करेंगे गर jr मिलेटरी कमांडर से उन्म हिंदुस्तान में प्रॉबलम्स है फ्रॉबलमाओ एक कि वह पांच बड़ी बड़ी तो इसको मना कर रहे थैं से लेकिन अब क्या करता है यह उनको समझाता है यह हमने जिहाद करना है देखो जाएंगे क्योंके मोहंम्मद ने कहा है कि हमने तो इसलाम को फैला ना रहा है अगर हम मर गए तो शहीद कहलाएंगे, मारे गए तो गाजी कहलाएंगे, और इंदुस्तान में क्योंकि बहुत सारी मूर्तियां और मंदर हैं, तो उनको तोड़ने का हमें सवाब मिलेगा, क्योंकि मुहममर ने भी तो अपने टाइम पे एकाम किया था, लेकिन वो जो इसके मिलिटरी कमांडर्स थे, वो जैदा खुश नहीं थे, तो अपने आप बता रहा है, तो नोबल्स गिए अन्विलिंग कंसेंट एंड टिमर प्लेस्ट नो रिलाइंस अपॉन तो बे मन से उन्होंने हाल कर दी कि ठीक है आप चाहते हो, तो हम जिहाद करने चलेंगे, अब व सुल्टान आफ इसलाम के तो तुम्हारा, तुम्हारे लिए दीन का फर्ज बनता है, कि there is no God, but Allah and Muhammad is His Prophet, जैसे उलाह एलाह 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 भादें, कि तीरी और हर राजा की जिम्मेवारी है, हर मुसलमान सुल्टान की जिम्मेवारी है, कि इसलिए अगर तुम हिंत्वस कलकुल क्लियर हो जाना चाहिए, कि उसका objective क्या था इंदोस्तान में आने का, फिर वो आगे अपनी किताब में लिखता है, when I girded up my lines for the expedition, तो जो हजरत शेख जियाउदीन था, उसको लिखता है कि मैं वहाँ जा रहा हूँ, तो जियाउदीन उसको तलवार भीजता है, कि जा अब हमें क्या बताया राता है, यह पड़िये जरा, the wealth of India attracted this savage, पहली लाइन वह बता रहा है, कि तैनूर आपको हिंदुस्तान की दौलत अट्राक्ट कर रही है, कि तैनूर लंग नहीं बता रहा है, कि को यह और बता रहा है, कौन है हो, यह हमारे पहले प्रदानमंत्री पं बहुत बड़ा परग्राफ है, लेकिन आप सिरफ पहली जो मैने हाइलाइट करके उन पर ध्यान दीजे, the wealth of India attracted this savage, और फिर नीचे वाले परग्राफ में आईए, बोथ हिंदूस और मुसलिम्स वर स्लेन, no distinction seems to have been made, the prisoners becoming a burden, all of them kid and bull lack were massacred, तो अब आपको फिर से आज से 20 साल 90 साल पहले जाना पड़ेगा, ये पंडित ज्वाहरलाल नहरू, अंग्रेजों की जेल में बैठे हैं, जहांपर बैठके इस तरह की सुंदर-सुंदर चिठियां बना रहे हैं, पहला कुश्चन हमारे मन में ये आना चाहिए, कि जो अंग्रेज, आगज सिंग को नहीं सिर्वित नहीं चोड़ते, वो ये पंडित ज्वाहरलाल नहरू, अगर ही को फ्रीडम फाइटर थे, इनको जेल में फाइव स्टार फेसिलिटी प्रवाइड कर रहे थे, कि वो यहां पर हिस्ट्री की किताब कर रहे थे, यहां आपके साथ इसलिए शेर कर रहा हूं, फिलो चाहिए यह था, कि कोई ऐसा विक्ति हो, जिसकी किताब लिखी जाए, और उस किताब में जूटी हिस्ट्री लिखवाएंगे, तब को इंटरेंट नहीं था, कि इसी को एक पहुंचिवे शक्सियत माना जाएगा, हस्ती माना जाएगा, और जो लिखता है, उस पर यकीन किय जाएगा, तो यह जो जूटा है, तेहास लिखा जा रहा है, जिसे आज हम देख रहे हैं, 70 साल बाद भी देख रहे हैं, यह अजादी से पहले शुरू हो चुका, अच्छा, ऐसे ही महमूद गजनवी के बारे में, इसके बारे में क्या बता रहे हैं, आप सिरफ सेकेंड प इसकेंड प्रेस्टी आप मत्रा, अबाउट इस ही रोट, यह जो जो था, पंदित ज्वाहरलाल नहरू अपनी इसकवरी ऑ इंडिया में पेश नुबर 255 बता हैं, यह जो इस बीदिंग्स वडिए ची लिखती थी, तो मुझे बारे मुझे बारे मुझे बारे मुझे बार बहुत इंप्रेस हुआ उससे, और उसने कहा कि यहां तो हजारों ऐसे मंदिर हैं, जो बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है, और अगर हम 200 साल भी लगाएंगे, और लाकों दिनार खर्च कर देंगे, तब भी इस तरह का शेहर नहीं बना सके, तो इसका मतलब यह है कि महमूद गजनवी बहुत अच्छा आदमी था, जिसे वास्तुकला की बहुत परक थी, बहुत अच्छा आर्किटेक्ट लवर होगा यह, लेकिन इसे अगला से इंटेंस पंडिजी ने जो मिस कर दिया, जानबूज के नहीं बताया, वो यह है, अगले स्टेप में वो लिख रहा है क उसने और दिया कि सारे मंदिरों को नप्ठा से लपेट के इनको जला दिया जाना चाहिए, और मत्रा में उस समय सेकड़ों मंदिरों को इस महमूद गजनवी ने जला दिया, और महमूद गजनवी भी तुरान का बहुत अच्छा जानका था, कोई ऐसा नहीं था कि सिरफ ल चाहिए, और उसकी किताब तारीख यामिनी है, तारीख फरिष्टा है, अब इनको पढ़ें के तो आपको पता लग जाएगा कि वो यहां पर सिरफ इसलाम फैलाने के लिए पहुंचा है, और उसके बारे में भी इन्होंने, अंडेजी ने क्या बोला, इंडिया वास टु ह जस्ता प्लेस फ्रों विशी कुट केरी ओफ ट्रेजर एंड मेटीरियल फोर इस ओम लैंड के यहां तो सिरफ ऐसी जगह आया था, कि पैसे लूटे का और यहां से अपने घर में उसमें बीडिंग्स बनानी थी घजनी में, तो वहां पर उसने इसले यहां से लोगों को अब इस तरह के एक्जाम्पल्स मैं आपको और धेरों दे सकता हूं, लेकिन वुख्यों देश्ये आपसे सिरफ यह शेर करना था, कि यह जो हम हिस्ट्री डिस्टॉर्शन की बात करते हैं, तो यह जो मेरा आपके साथ शेर करने का उदेश्ये था, वो यह था कि आपको क्लारिटी हो, कि कब से डिस्टॉर्शन चुरू हूई, किसमें शुरूँगी, क्यूंकि कई बार कुस्चिन ही उठाया जाता है, कि हम तो आजाद हो चुके हैं, फिर भी ऐसा क्यों किया जा र 1947 को कोई लड़ाई भी थी और अंग्रेस डर के भाग गए थे, तो मान सकता हैं कि 15 अगस 1947 को हम आजाद हुए लड़के, लेकिन उनने बड़ी अच्छी तरह से प्लान करके इस तरह के लोगों को सकता सौंपके गए थे, कि वही वाला सिस्टम कॉंटिनुएशन में रहेग और उसी को उसी तरह से पर्पेचुएट किया लाएगा, एक और जो गलती हम लोग करते हैं, हमारा माइंसेट ऐसा है, कि इसके पीछे कोई वोट बैंक पॉलिटिक्स है, एरसा एक परसेंट भी नहीं है, वोट बैंक का इसमें कुछ लेना देना नहीं है, यह एक civilizational war है, जिसे हम बोलते हैं कि संस्कृतियों का टकराव है, Clash of Civilizations है, परक चिरफ यह है कि यहाँ पर civilization सिरफ हमारे पास है, संस्कृति सिरफ हमारे पास थी, जो आके टकरा रहे हैं, वो तो राक्षस हैं, उनके पास कोई संस्कृति नहीं थी, तो इस Civilizational war में हमारी संस्कृति आपको खतम करना उदेश्य है, इसलिए ये किया जा रहा है, तब से किया जा रहा है, और कभी अगर आप Department of History देखेंगे किसके कंट्रोल में था, तो Sociology का Department जो था 20 साल तक H.S. Khan के कबजे में था, नूरुल हसन उसके पेटरन होते थे, जिनके देखरेग में NCRT का काम चलता है, तो ही किताब में बहुत पहले से जो विक्रिती करने, इसका template बहुत पहले बन चुका था, अब तो सिरह उसी को आगे propagate किया रहा है, इतना कहने के साथ, अब ही मैं रुखना चाहता हूँ, रख् हेश्कॉल जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं जर्मिय से, और वो पोस्ट डॉक्टर फैलो है, ICPR न्यू जेली से, और हिस्ट्री के उपर उन्होंने भी बहुत काम किया है, और मैं चाहूंगा कि अगले 10 मिनिट जो है, वो अपनी बात रखेंगे, और उसके बाद अगर हम पंडिता जी तुड़े हुए हैं, तो उनका बक्त भी सुनेंगें, नहीं तो एक साथ फिर हम प्रश्नों पर योग चलेंगे, ठीक है, बहुत धन्यवाद, नमस्ते जी, मेरी आवाज आ रही है, जी आ रही है, नीरत जी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं खरदा इससे, और मुझे बहुत खुशी हुई कि मुझे ये लगता था कि हम गिने चुने लोग इस शेत्र में काम कर रहे हैं, लेकिन आज लगता है कि ये जो सबवर्शन की लड़ाई है, मायावी लड़ाई है, इसको दोस्त करने के लिए हमारे यहाँ पर लोग बहुत काम कर रहे हैं, इसके लिए आप बहुत ही सादुवाद के पात्र हैं, और दूसरी बात, इन्होंने कुछ बाते की हैं, मैं उस पर टिपनी तो नहीं करूंगा, अब्जर्वेशन है, क्योंकि इन्होंने वहीं कहा शायद जो मैं बोलता है, जो हर कोई बारत की आत्मा को जानने वाला व्यक को और चीजें सामने आती हैं, आप समझ लीजिए कि हिंदूों ने कितना संगर्श किया होगा, कि समाज के सामने ये बात आसा, कि मुझे नब्बे का दशक याद आता है, जब हम गरों से निकाले गए, सारा मीडिया गैग किया गया, लॉइन डॉर्डर प्रॉब्लिम बता आइसिस तो वहाँ पर भी लियर बाई लियर, कुरान है क्या, कुरान यहीं है, आप कहीं पर लूट खसूट करते हैं, उसको जेस्टिफाइ करने के लिए आप आयत को डिराइव करते हैं, यह मैं खुद नहीं कह रहा, आप वो आपकी आयत बन जाती, जैसे अनवर शेख थ इसलाम इस अरब इंपिरिलिजम करके, वर्ड बाई वर्ड, वर्स बाई वर्स उन्होंने डिकोड किया कि इसलाम कैसे जहाद करता है, और यह जो हम लोगों को, जैसे नीरज जी ने कहा, मैंने को फॉलो कर रहा था भी कल से आपने इनके बारें बताया, उन्हें बड़ा सह के लिए दूसरों को डकेट क्याते थे, तो दूसरा, दूसरी बात यह है, और अंगजेब के बारें, जैसे रोमला थापर की इन्होंने बात की, बिल्कुल सही, जब हम भी छोटे थे, तो हम भी लैटर टो एडिटर ही लिखते थे, स्टेट्समन में या टाइम्स आफ इसको इन्वर्ट करते थे, फिल्टर तो काम पानी को फिल्टर करके साफ निकालता है, यह पानी को गंदा करने का रिवर्स फिल्टर बनाते थे, और गंदा पानी पिलाते थे, और उससे क्या है कि हिस्ट्री में इन्होंने वो गंदे फिल्टर लगा है, रिवर्स फिल्ट कि ब्रहामनिकल और ने सवय किया वे यह जस्टिफाई करने कि ब्रहामनिकल बेसिकली नॉन ट्रंस्लेटेबल से संस्कृत में जैसे आश्टो जी ने शुरू में कहा इश्वर गौड नहीं हो सकता या राश्वर गाउं कर दिया बिल्कुल सही जो दूसरी बात मुझे करनी है अबड़ा इंपॉर्टेंट कि जवाहरलाल नहरू को लेकर मातमा गांधी को लेकर और मैं यहां पर और भी कहीं लोगों का नाम लूँगा तो बहुत प्रॉब्लिम हो जाएगी जो कॉंग्रेस में थे या कहीं पर भी थे यह लोग कॉंग्रेस था की सीमित नहीं थे इंड इन पुलिटिकल क्लास जो प्लांट किया गिए भारत की फ्रीडम स्ट्रगल में इस थे बारत की सिस्टम को सबड़ किया यह पुरा प्लान बन चुका जिसमें चर्चल कहा था यह कहती है कि वीर सावर कर ने क्लेमेंसी पेटिशन लिखे बिलकुल गांधी ने महंदास कि न जो गांधी ने जब वो बोरवार में थे उन्होंने अंग्रेजों का कितना समर्थन किया वाइलेंस के लिए और क्लिमेंसी पेटिशन चर्चल को लिखे और फिर गांधी को कैसे प्लांट किया जोजफ लिलिगन ने किताब लिखी जेड आड़म्स ने किताब लिखी करना मैं तो कहूंगा यह तो डी संस्कृताइजेशन की प्रॉसेस थी और एक बहुत बढ़िया काम किया राधाराजन के बारे में आपने सुना होगा अपने सुना है और इस तरह की किताब आने लगी इस तरह का रिसर्च वह भी गांधी के उसके पूरे कंप्लीट वर्क से जो क्लेक्टेड वर्क से निकलता है क्या कर रहे थे वो दूसरी बात यह सबवर्शन जो है यह डी संस्खताइजेशन की सबवर्शन है बारत के स्टेट इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करके बारत के नेशन को तोड़ना यह लड़ाई यह हिस्ट्री में भी आ चुकी है जिसे हम सबवर्शन कहते हैं इंडियन स्टेट इस इन कॉ खादाभवपूर देखते हैं तो यह जो लोग हैं जो सावर कर निंख कर्टों काड़ आपनि करते हैं यह कहीं यह लोग है नहीं किया जो को जीमें नहीं करते जिसमें अभी तु पार्टिशन आफ इंडिया और पाकिस्तान करके अगर आप वो किताब पढ़ेंगे आप अमबेद कर पर ही प्रशन चिननने लगए कि ये क्या बोल रहे हैं तो ये चीजें हम से छुपाई गई नहरू की डिस्कवरी ऑफ इंडिया ग्लिम्स अफ वर्ल्ड हिस्ट्री और आपके विरुद्बाद कर सीता कोろ प close की को में मेरी शकतल में हिंडू नाम से फिफ्त कॉलम क्रियेट करते हैं. जब वो बाहर आके काम करते हैं यह हम कहां आपकोर करते हैं? यह हम नहीूं कह रहे हैं। यह हम नही कह रहे हैं. तो हम तक पर जाते हैं, इनके लोग आपके लोग आपके विरुदबाद करते हैं तो एनिमी इस तरह से लड़ाई लड़ता है आपके बीच में गुसके यह बिल्कुल वैसे ही है जैसे रावन ने बेश बदल कर सीता को हरन किया इसको लड़ने के लिए आपको सोला कला संपूर्ण होना पड़ेगा रोमिला थापर की बात करें उन्हें एक किताब लेखी सोमनाथ करके बिल्कुल ऐसा ही जैस्टिफाइ किया कि सोमनाथ को कि यह जो हिंदू मंदिर हैं इनके ओपर पैसा खर्च किया गया ये तो बैसिकली बतलब पैसा होता था यहां दनाडिय लोगों का फिर इसको लूट प हो बंग चुके थाप। मेरे मतलब है इस्ट्री में हिस्ट्री में दो चार बातों का द्यान रखना है सबसे पहले कि यह कउकस था एक जो कांटल था यह सववग करता है अपने सिस्टम को सिस्टम को यह का यूज कर आपके system को ही आंटी बाड़ी बनाता है और वह आपकी जब हम यह बात समझेंगे तो यह दिरोदाबास दूर हो जाएगा तो इस चेत्र में दो चीज चीजें हैं कि जो युवा इतिहासकार भी हूं गहेंगे यह जो लोग शोद कर रहे हैं उनको इस कंस्ट्रक्ट से बाहर डिफ्रीजिंग करनी पड़ेगी पहले आपको एक जो जो एक वो जैसे रिफिजरेटर को डिफ्रीज करते हैं आपको एक नई अवदारना की रचना करनी होगी दूसरी बात यह है कि जो बारतिय तंत्र है उसमें हिस्टॉरियन्स का जो अब जो सो कॉल्ड हिस्टॉरियन्स रहें उनका बोल बाला आप कहिए अभी अवार्ड व वो कहा रहे हैं कि हम स्टेट टेक और करेंगे कि हम स्टेट अंदर से अप्स स्थम यहीं रहे गालेंगे तभी लैट रइट और सेंटर में हमें लगताário कि एक पुलिटिकल क ऑंसंसस है जहां पर कर कमिनलिजम मुस्लिम का लबादा पहना आई जाता है और फिर वो लगता है कि वराश्ट, वो सेक्लरिजम हो गया, आप जितनी इसमें कमिनलिजम के उपर, कमिनलिजम की इमारत के उपर सेक्लरिजम का प्लस्टर चड़ाएंगे, ये इसके उपर टिकेगा नहीं, इनकम्पेटिबल है, गिरता जाएगा, ये टिकेगा नहीं, इवर्स्टीज में या कोई भी इंडिपेंडेंट रिसर्चर है, तो हमें अपने प्राइमरी सोर्स पर जाना होगा, कश्मीर में लिखित हिस्ट्री है, राज तरंगनिया, जोन राज, कलहन, श्रीवर की है, सबसे वहाँ पर हम कश्मीर की बात करता हूं, तो जब हमारे प तो यह अपनगार नहीं सकते हैं, लेकिन यह जो अपॉलोजिस्ट्स हैं, इनकी लड़ाई रहे हैं, लेकिन आप यह जितना बोलेंगे उतना उनके लिए ठीक नहीं रहेगा, यतना एक्स्पोज होते जा रहे हैं, अभी पीछे रोम में लगता है कुछ टाइम पहले कहा ज सकती है, लेकिन उसका एक शास्त्र के रूप में, कावे के रूप में, एक प्राइमरी रिसोर्च के नाते हैं, क्या हमारी जीवन चरिया है, क्या उसमें कैसे फिट बैठता हमने आज तक अभी बाद नहीं की, तो इसलिए हम ने खुद नहीं पढ़ा, हमारे लोगों ने, उसको सच माल लेते हैं, उन्होंने अंग्रेजी में किताबें लिख ली, हम उसको सत्य माल लेते हैं, हमारे पर इंडिक स्टीस, स्टीस के जितने आपके डिपार्टमेंट खुल सकते हैं, इसको हम तभी कैटर कर सकते हैं, तो नटशल में, ये डिसंस्कृताइजेशन की प में नहीं लड़नी है आपका दुश्मन विबिन छेत्रों में लड़ रहा है वो बिजनस में आपके साथ लड़ रहा है वो मैंनेजमेंट में लग रहा है वो आपके मैं तो कहता हूं सिकेरिटी फोर्सेज में भी इनिफलिट्रेट कर गया है यहां तक कहने का रिस्क लेता तो इन लोगों के कारण अभी भी हमारे पास रोत्र बचे हैं सावर कर ने राजनितिक शेत्र में और बिंदो में ने होल्सम पूरे राश्ट्रवाद के शेत्र में तिलक ने लोग शक्ती जगाने के चक्कर में यह काम किया तो यह किसी एक संगठन का काम नहीं है अब हमें ये बोदिक लड़ाई लड़नी पड़ेगी और तथ्यों के साथ, शोध के साथ और अपने लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ये जो मल्टिनेशनल्स की और हमारे बच्चे बागते हैं, इनको शोध की और अग्रसर करने हैं, अब जैसे शेडन पुश्ट करके एक हिस्टॉरियन है, वो किस तरह से डिस्टॉर्ट करते हैं परमार्थिका और व्योहारिका को, और सबसे लानत की बाते हैं हमारे उपर, शिंगेरी, शारदा, पीर जैसे संस्थान, उनके रिसर्च को फंड करते हैं, आप देख लीजिए, उनको देखी स्कॉलर नहीं मिल तब हमारी जो देश की दिशादर्शन है, ठीक होगा, आप सही मार्दर्शन मिलेगा, और हम, जिसे और दूसरी बात, यह जो बारत का विबाजन हुआ, पाकिस्तान को पैरिटी देने के लिए, क्या लिखा गया है, इंडिया दैट इस बारत, बारत इस इंडिया नहीं, क् चोदा को आपने पाकिसान बनाया, उसको कमिटी अप नेशन में एक्वैलिटी मिले, आपने बारत की डिसंस्क्राइजेशन कर ले, और हो ही चल रहा है, और कुछ चीजें और भी है, अगर उनको डिसकस करेंगे, बात बहुत बड़ेगी, लेकिन कहने का मतलब है, यह हिमा जो प्रॉक्सी हैं यहां छोड़े, वो आपकी मेरी शकल में छोड़े, इस मायावी लड़ाई के रावन वो यहां छोड़ गए, खरदूशन छोड़ गए, रावन चले गए, इन खरदूशनों के साथ लड़ने की जरूरत है, और बिलकुल स्कॉलरली लड़ेंगे हम कि बगवान कृष्ण ने पूतना को कैसे बारा, वो प्रिये एक रूप सी महीला बनके उसको स्थन पान कराने आई, तो बगवान कृष्ण छोटे बच्चे थे, उसको गोदी में लिया, तो उसने उसके कान में सिर्फ इतना कहा होगा, कि तू पूतना है ना, और जब पू तूट गया, चकना चूर हो गया, इन पूतनाओं को पूतना कहने की आवशकता है, आप देखिए इनका तिलसम तूटेगा, और बारत में जो सही शिक्षा पदती है, वो क्रियानवित होगी, लेकिन पूतना को पूतना कहने की हिम्मत रखे, आप 90 प्रतिशत जो के जी जाएंगे, इनके दरातल बिल्कुल कुछ भी नहीं है, ये पानी के उपर भी खड़े नहीं है, आपको बेसिकली डरा रहे हैं इन बातों को, क्योंकि हम बोलते नहीं है, स्पेड को स्पेड नहीं कहते हैं, धन्यवाद, थैंक्यू, धन्यवाद महेश्ची, बहुत ह रहा है, बहुत-बहुत आभार, अपने मन की बात भी की और कत्यों के साथ बात की है, मुझे लगता है, ये ही इतिहास में शायद अपेक्षित था, और ये ही एक ऐसी बात है, जिसको लिए कन्हिया लाल मानेक लाल मूंची जो बार बार चिता रहें, लेकिन वही है, जो इ कि अगर हमारे प्रोफैसर काशिनात मंटे जी, अगर वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो वो अपना वक्त भी हमारे साथ सांझा करें, क्योंकि समय के भी हमने ध्यान में रखना है, और फिर प्रशन उपर भी लेने है, क्योंकि ये ऐसे विशे हैं, जिनके उपर भागियों को यह बी बताना चाहूंगा कि जब मैं कहता हूं कि मैं अक्सर अपने जो सेमिनार से इस बात से शुरू करते हूं और कुछ हम कहने जा रहे हैं आप उसको अस्विकार करें पुछ से सहमत ना हो। अगर आप सहमत हो जाते हैं तो हमारी वो सफलता नहीं है। हमारी सफलता इस बात में आप असहमत हो पर तरक-संगत तरीके से असहमत ही दिखाए। आप उसमें दोश निकाल के दिखाएं कि जो हम कहें तो हैं, फिर बात आगे बढ़ती है। अधर्वाइस आप सहमत हो गए हां करते रहें तो यह सेमिनास जो है वह आप चलते हुए अंगारों के उपर पढ़ने वाली जो दूल होती है उसको हटाने के लिए होती है तो इसलिए जागते हुए प्रश्णों के साथ जा गए हैं क्योंकि जिस जाती के प्रश्ण खतम हो जाती ही समाप तो अगर के काशिनात पंडिता जी हमारे साथ सर जुड़े हुए है पदमिश्री काशिनात पंडिती तो मेरा उनसे निवेदिन है कि वह अपनी बात हमारे साथ रखें सर अगर आप मेरी बात सुन पा रहे हैं तो प्रिपया एक बार हां कह दीजिए कि मुझे लगता हुए अच्छली वहां दिक्कत यह आ रहे है कि वहां तू जी है जम्मू में मुझे नाम नहीं देखने को मिल रहा और वह बीच में दो बार जोड़े भी फोन भी उनता आया तो चलिए समय को हम बचाते हुए थोड़ा समय चाहूंगा कि हमारे अभी दो बखता रहे हैं तो यदि किसी के कोई प्रश्न है तो मर्यादा के अनुकूल जो पिए हमारी समय चाहता है हमारी जो मर्यादा है उसके अनुकूल अपना वो प्रश्न रख सकते हैं और अगर आ करता है उसको छोड़ दीजिए विद्धान में स्वतंतरता के बाप को फोड़ देयां लेकिन संस्क्राइब की स्वतंतरता के रुकूल आप अपनी असर्वारे साथ दर्स करना चाहिए जी कुछ कहना चाहरे हैं जी सर पहले तो प्रणाम करते हुए डॉक्टर मनुश्र जी स प्रणास मेरा चाहरे से अधस्वार्ट प्रसनता का विश्र मेरा अध्या था है तो हमारे स्लेबर जो है जिसन सिस्टम के यह अड़ोप्यों नहीं हो पा रहे हैं बार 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 वारति संस्क्राइब तो आप इस प्रश्न का उत्तर देना चाहेंगे जो समझता है उनका गुस्चन यह है कि अगर हम सारा कुछ हमारे पास इतना अच्छा है तो हमारे बच्चों तक क्यों नहीं पहुंचका रहा है यह ना गुस्चन का जी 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 बिल्कुल की देखें मैंने जो आप से कहा कि जो टेंप्लेट बना है वह अजादी से पहले बन गया था आपको ऐसे समझ के देखना है कि सारी दुनिया हिंदुस्तान में आना चाहती थी क्योंकि सोने की जडिया से सबसे आदा अमीर देश सब हुब से जादा वैभव जहां पर है वहां लोग आना चाहते हैं और जब मैं अंग्रेजों की किताबें पढ़ता हूं हाँ हरा देश्ते हां एक यृश अधारा सो बीस अथारा सो तीश की है यह थारा सो तीस की हमारी सो-कौल्ड आजादी से सवन,나ीट सान पुरानी की तब भी वापस में बात करते हैं के हमें आज नहीं तो कल यहां से जाना तो पड़ेगा वह में सिक्ख निकालेंगे निकालेंगे लेकिन हमें सिस्टम ऐसा बना लेना चाहीए कि हमारे जाने के बाद भी हम जब physically यहां से निकल झाले तब ही यह सारे का सारा प्रोसेस कॉंटि और दूसरा था इसे पूरी तिरह से क्रिस्चनाइज करना अब जब मुसलमानों की बात करें तो उसको दरल इसलाम बनाना था तो अब आप नोटिस कीजिए कि 15 अगस्ट 1947 के बाद क्या हमने विदेशी कंपनी वह निकाल दिया था वही रेकेट एंड कोलमें वही कोलगेट पामुले वही आईटीसी सारी वही कंपनी जो सौसाल पहले स्थापज हुई थी आज भी वह उसी दरह से बिजनेस कर रही है और यहां से हमारे देश का ही दोहन कर रही है तो जब हम यह सोचते के हम आजाद हो गए हैं तो बढ़ी ग पूरी ज्यादा मिल लेकिन जिसे हम भूल पूच्छ या पूरी तरह से स्वतंत्रता कहते हैं वो कभी नहीं मिली आज तक तो नहीं मिली वह दूसरी चीज जिए हमें क्रिस्चनाइज करना है या इस्लामाइज करना है उसके लिए देखे हमारे यहां जो परंपरा है सदा जहां तक परंपरा रही है वाद की परंपरा क्या बात करो अगर मैं कन्विंस होता हूं तो मैं आपके पीछे चलूँगा आपको सोते हो तो आप मेरे पीछे चलूँगा क्यूंकि वहां पर खुला-खुला मज़ा जैसे नियाई दर्शन में अगर आप पड़े तो पहले ह तो वह सच जानने की कोशिश ही नहीं कर था है तो anastar औंब बनाना चाहते दर्वाल-िसलाम बनाना चाहते हैं हुन्हका कोई रूलमुक झाहिं रूज करने हमें सच को जानना है उन्होंने बस वह ख्र्ली सोच करने हैं फैस पहले उसके ठीजो होते अब बदल गया है तो वह साइकोलोजिकल वार गेम बन लिया उन्होंने आपके माइंड को कंट्रोल करना माइंड को कॉलोनाइज कर और उसके लिए अब इसी टूल को उन्होंने यूज करके अभी भी सेम प्रोसेस चल रहा है इस देश को तोड़ना है इसको क्रिस्चन बनाना है इसको इसलामिक बनाना है वही काम चल रहा है चाहिए कि आप इस बात को समझ रहे हैं आप सीच्टुएशन की ग्रैविटी को समझते हैं कि सबसे बड़ा वैपनार आपका दिमाग है आगर आपके दिमाग मेंने कबजा कर लिया तो उन्होंने आपके गजा कर लिया एक मैं बढ़ा बहुत बार बार इस चीज को पोड़ करता हूँ one who controls your past controls your future लेकिन तब घर पाएंगे अगर सभी सट्थामे नहीं या पावर में होनें का कि आपके पास ऐसे लोग हैं जो उस तरह का नेरेटिव बनाएं जो सच पे बेस्ट हो ताकि आपके बच्चे उस गौरब को जान सके उसका अनुभव कर सके जिन बच्चों में गौरब की भावना आ गई वो ना इसायत में जाएंगे ना इस्लाम में जाएंगे और यहीं उन्होंने नहीं होने देना तो यह सारी कहानी है इसके लिए जी ठीक है इसके साथ बलकि मैं एक और बात आड़ा में चाहूंगा कि इस लडाई में जो संस्टि भी उन्होंने चनौती नहीं दी ना सोशल साइंसिस में इतिहास को दी ना पुलिटिकल साइंस को दी और यह मुझे बहुत प्ष्ट पनुभव होता है कि जब केवल उन्हीं चीजों को दोहरा के रह जाते हैं लेकिन जिस दिन उनको यह कहा जाए कि आप एक पॉलिसी लेकिन इन बातों को संस्कितग्यों ने केवल अपना वो दोहराने तक रख लिया कि हम शास्त्र हमने रट लिया है और केवल हम गहीं तक रहेंगे लेकिन आगे चुनाती नहीं देंगे यह एक बड़ी ही दुखद परिस्तिती है जिसके लिए मुझे लगता है कि लेकिन अपनी भूनी का पहचान ली तो इतिहास को सीथा करना बहुत असान हो जाएगा बहुत सरल होगा लेकिन चलिए अभी यह बातें तो प्रेश्ण डॉक्सा बहुत था बीच में अगर किसी और का यदि कोई प्रेश्ण हो तो ठीक है या कोई टिपनी करना चाहे और अपनी असेहमत भी जताना चाहे तो उसका बहुत-बहुत स्वागत है क्योंकि यह उस तरह का तो है नहीं कि जहां पर हम यह कहें कि दूसरे नहीं बक्ष बोल सकता अगर आप किसी बात से असेहमत ही हमारे मुझ्य बहुत नहीं तो आप प्रेश्ण अपन की और लेके चले जी-जी मेरा नाम सौरभ गुपता है और मैं फिजिक्स का प्रवक्ता हूं अभी महारास्टा में हूं जी-जी सर तो सर मैं निरज महिश कॉल जी को मेरा चरनिस पर्स है हलो हां जी हां जी सुन पा रहे हैं आपको आप बोली एपनी बात जी सर मेरा सबसे पहला क्वेस्टिन तो यह है कि मतलब अगर आप तो सब कुछ चीजें साफ साफ नजार आ रही है कि रोमेला थापर जी ने बहुत ही गलत तरीके से हिस तो आखिर ये प्रहार हम कब तक सहते रहेंगे बात यह है कि हम कभी तो निव्रणघन पर पहुचे हम आज मानते हैं कि हम किसी निरणolithic पर हमें पहुचना चाहिए वरना कई वर्षों तक ये एक के बाद एक उनके जो गलत प्रयास हैं वो लगातार हमें जहलने पड़ेंगे, क्योंकि हम किसी और का प्रहार और किसी और प्रहार हमें एक पहली बार में हमें उसका प्रत्युत्तर दे देना चाहिए, तो अगर हम दिरनाय पर नहीं पहुँचे तो हमें जैसे हमारे जैसे युवाओं के लिए क्या मैडम पूनम प्लीज आप हां जी हां जी हां जी जल्दी से पूरी करें जी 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 सर तो मैं ये कहना चाह रहा था कि मतलब हम जी जी ठीक है एक बार और एक आद किसी का कुछ प्रश्ण है तो फिर उसको समापन की और हम लेके जाएं तो इसको मैं भी पूछना चाहिए जी सर मनोजी मैं में पूछेदर उनिवर्सिटी से हैं जी सर मैंने एक पुस्तक पर पढ़ा था कि 1989 में पस्चिम बंगाल सरकार ने एक ऐसा अधेश निकाला था जिससे हिस्ट्री की किताबों में जो उरिजनल चीज़ें लिखी वही थी उन में से ऐसी चीज़ें जिन से कि मुस्लिम मुस्लिम आकरांताओं के अर्मों के बारे में ऐसी चीज़ें सामने आएं कि लोगों में एक गलत मेसेज जाए तो उन चीज़ें को हटा दिया जाएं क्या सरकार के इस कदम को इसी पुद्री जी ने उस समय और उसके बाद भी कोई चुनोती नहीं दी कि अरुन शौरी जी की एक कुस्तक है इमिनेंट हिस्टोरियंस उसमें पढ़ाता है जी ठीक है और भी बहुत सारी चीज़ें लेकिन अभी यह समय में यह एक ही चीज़ जानना चाहरा था जी ठीक है मुझे लगता है कि नीरत जी और मेहेश जी बहुत संख्शित सी इसके पर टिपनी करेंगे और उसके बाद फिर हम मुझे लगता डॉक्टर पंडिता जी नहीं जुड़ पाएं हमारे साथ उसके बाद जो है हम धन्यवाद ग्यापन के चलेंगे और इससे पूर हूं कि मैं उनको आमंतरिक करूं आप लगों के प्रश्नों के उपर करने के लिए जो है डाल दिया है आप उसको से भर सकते हैं और प्रिपया ध्यान रखेगा कि उसमें ठीक करेंगे अन्यथा आप तक सट्रिकेट नहीं पहुंचेंगे जी सर्ची संक्षिप से पूर्णी पहले महिर जी दे रहेंगा चलिए मैं बोल देता हूं दिखिए दो प्रेश्न आये अभी दोनों काफी साथ है कि हमारा युवा मित्र ने किया एक अभी इनों ने किया है तो युवा के लिए तो मैं पिश्ली बार भी हम क्या चुके जैसे नीरज जी बात कर रहे हैं मेरी जी कर रहे हैं हम तो पहले अंडरलाइन भी नहीं करते थे कि क्या सत्या इसी को तो युवाओं के लिए ये है कि अब पढ़ना शुरू करिए मेरी अपनी एक सजेश्चन आइज नहीं करूंगा कम से कम आज कल तो किताबों का दोर ख़तम हो गया गूगल पर ज़रा कम डिपेंड करिए अगर आप बारत के बारे में सही जानना चाहते हैं आप प्राइमर तो उसको जड़ा ध्यान से देखिए मैं सिंपल बात कर रहा हूं हर गर में है तुलसी रामायन है या वालमी की रामायन है तो ये सिंपल बात है दूसरी बात हमें पढ़ने का बाव तो आना ही चाहिए अपने विरोधी को ज्यादा पढ़िए अगर आप बारत के समाचार पत्र पढ़ते है NET आज आपके पास है पहले हमारे पास तो दस साल पहले कुछ नहीं था आप नट में पाकिस्तानी अगबार देखिये आपके बारे में स्वह बारे में क्या लिखते हैं Royal Alabama में wheat पर एक पखृच्ष में कहानी नहीं है अगर आप कशमीर में देखेंगे तो कुछ चेक्टर ही गायब किये गे किताबों से, बाहरस्तानी शाही, तोफातु लहबाब से, ये पैन इंडियन प्रॉब्लम है, और लाइब्रेडीज में अगर किताबें हमारे हिंदू इतिहास की पड़ी हैं, वो इशू नहीं होती है जम्मू कश्मीर में भी, बाकी प् किया गे, लेकिन और डरे नहीं है, नेशल आर्काईव में जब वो रिसर्च कर रहे थे, तो उनको इजाज़त नहीं थी कि आप उसकी फोटो कॉपी भी करें, लेकिन उनको प्रनाम करते हैं, एक तरह से उनको व्यासमूर की मानते हैं, वो एक गंटा वो अंदर कि मेरे मित्र नीरा जी ने, ये मानसिक दास्ता का, उनको पता है, कि हमें स्ट्रक्चर क्या करना, जब हमने हुमन रिसर्स ही कैप्चर कर लिए, मैंने पहले भी कहा है, ये माया भी लड़ाई है, तो ये हैं जगा इस चीज का ध्यान रखना होगा, धन्यवाद सर्, नीरा आपके टिपणी अंतिम और उसकी बाद फिर मेजर जनरल एक शूरी धन्यवाद ध्यापन लेंगे, वारभ जी और मनोच जी, दोनों के जो कुस्चन से, मनोच जी जब आपने कहा कि हम वो जो सर्कुलर आया था, तो उसका कोई हमने प्रतिकार क्यों नहीं किया, तो जो अर हमने लोगों को अवेर करना है, उन्होंने अभी महेजी ने को सुपर बात दूली है, कि आपने सिर्ब उनको बताना है कि तुम क्या हो, फिरा पुतना करने से ही काम हो जाता है, जब तक हम विरोधी को जानेंगे नहीं, हम कुछ नहीं कर सकते इसमें, और एक चीज जो मैं चाता हूं कि हमारे देश में होनी चाहिए, वो है right to true history, कि सच्चा इतिहास जानना हमारा मौलिक अधिकार होना चाहिए, कि जो history के नाम पे जूत पेश करें, उसे सजा मिलनी चाहिए, ऐसा का हम जर्मनी ने किया था Second World War के बाद, कि जो वहाँ पे deny करता है कि हुआ था, हमारे देश में भी होना चाहिए, तो हम citizen के रूप में इस तरह में प्रेशर मनाएं सरकार में के ऐसा कानून भी बने और हिस्ट्री सही लिखी जाए, यह हम कर सकते हैं, धन्यवाद, नीरे जी कि मैं समाचाहूंगा, मुझे एक चीज बोली थी, कि मैं लगातार देख रहा यह खुलासा कर भी दिया है, कि वो सारा सार घ्रत हैं, लेकिन फिर भी उन्हें अगला मौका देना, यह तो आत्मात्या करने के बराबर है ना, तो अब यह निरणाएक का, यह प्रशन है, आप बेखे, यह थोड़ा सा यह पावर स्ट्रॉक्चर है, पावर स्ट्रॉक्चर इतिहास को सही करने में बहुत कुछ करना बाकी है, अगर हम केवल इतना भी करना शुरू कर दें, मैं निरणी की बात को आगे बढ़ा रहा हूं, कि अपनी भाशा अगर ठीक कर लें, हम अपनी मात्री भाशा में सोचें, अंग्रेजी में कहें, कोई दिक्कत नहीं है, लेक अपने आप भाशा ठीक होगी, आपका इतिहास ठीक होने लग जाएगा, जब आप धरम शब्द को ठीक कर लेंगे, राजा शब्द करते किंग कहीं नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता, लेकिन उसको हम पढ़ा रहे हैं, मूखों की तरह पढ़ा रहे हैं कि किंग और करेंगे, और जब हमारे साथ लोग जुडने शुरू होंगे, अवेर्नेस आएगी, आप जाके लोगों से बात करेंगे, परिवर्तन आएगा याएगा, चुनोती तो देना सीखें, और फिर चुनोती धूति जा करके, इनहीं सब शब्दों के साथ मैं आमंत्रित कर रहा बेजर जन्रल अमिल कमार शोरी जी को, जो डारेक्टर है, हुमेन डिवल्पमेंट पॉलिसी रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर के, उनके अल्रेडी वालमी की रामायन पे, दो कुस्त के प्रकाशित की हैं, उसके उपर उनके बहुत विशेश काम और उसके साथ साथ, कंत्र के जो अपने आप में आपको बहुत कम लोगों में देखने को मिलेगा, तो मेरा उनसे निवेदन है, कि वो अप्यापन आज के हमारे 130 पार्टी स्प्रेंट्स का प्रतिभाग्यों का, और हमारे मुख्य बगताओं का, और हमें काशिनात पंडिजी जो नहीं हमारे सा जोड़कड़े हैं, उनका भी आभार व्यक्त करें, क्योंकि उनका शीरवाद हमारे लिए बड़ा हिल है, मेजर चन्रल एक शोरी, सर आपकी आवास नहीं आ रही, शोरी साथ, सर आप मेरी आवास सुन पा रहे हैं, मेजर जन्रल एलो, सर आप मेरी आवास सुन पा रहे हैं, शोरी साथ, आपकी आवास नहीं आ रहे, हलो, सर आपकी आवास नहीं आ रहे हैं, सर आप देखें, तो मोबाइल से आप बात कर लें हमारे साथ, इधर से तो माइक अन्म्यूटिड है सर, सर नहीं आपके, या तो आप एक बार पिंस अपने इसके इयरफों के निकाल के दुबारा लगाएं, हलो, हाँ जी, अब बोलिए आप, मुझे लगता है आपकी आवाज है, आवाज आ रही अभी, अभी आरेगी आवाज? हाँ जी, हाँ जी, एयरफों छोड़ दीजी, हो सकता उसमें कुछ टेक्निकल इश्यू हो, बहुत बहुत शुक्रिया आशुत्वश जी, सभी का धनिवाद करने से पहले मैं कुछ एक अपने पॉइंट्स आप सबके सामने रखना चाहूँगा, नीरज जी ने और डॉक्टर महेश कॉल जी ने इतना बड़िया एक्स्प्रेइन किया है, कि हम एक किसम से मंतर मुग धोका काफी देर से सुन रहे थे और हम चाहते थे कि और बोलते चले, लेकिन समय की रिस्ट्रिक्शन की वज़ए से ऐसा नहीं हो पाया, कुछ एक लोगों ने टिपनियां भी की हैं और उन टिपनियों के अधार पर और जो आप सभी लोगों ने कहा है, जो मेरे मन में आ रहा है, मैं सबसे पहले वो शेयर करना चाहूँगा, इसमें एक बात आई थी प्राइमरी सोर्स और सिकेंडरी सोर्स की, बिल्कुल सही बात है, मुझे याद है, आई-एस के एक्जाम देने के लिए मैं जब तैयारी कर रहा था, उसमें था कि इंडिन हिस्ट्री कहां से पढ़ी जाए, और हमें जो उस वक्त जो है, जो पुराने लोग होते थे, जो आई-एस के एक्जाम दिया करते थे, वो हमें कहां करते थे, अगर आपको इंडिन हिस्ट्री पढ़नी है, तो आप ऐसा कीजिए, विपंचंदरपाल पढ़िए, रुमिला थपर पढ़िए, और जवाला नहरू की किताब पढ़िए, डिस्कवरी आफ इंडिया पढ़िए, यहां अच्छा ऐसा करना, NCRT की आठवी की किताब से, और दस्मी की किताब से शुरू करना, और वो भी तो उनीकी लिखी होती थी, तो मैं कहना क्या चाता हूँ, कि उस वक्त से, आज 35 साल हो गया है, वो इतिहास मैंने पढ़ा कहां से, मैंने उस सोर्स से पढ़ा, जो उस वक्त अवेलेबल था, एक साल से जो भी मैं सेमिनार, वेलार में का चोटा-मोटा माया पार्डिस्मेट करता रहता हूँ, उसके बाद मेरे मन में यही प्रशन आता है, यह चीजे मुझे पता क्यों नहीं चाहिए 35-40 साल, तो 35-40 साल मेरे को क्या बताया गया, और मैं प्राइमरी सोर्स पहले क्यो आप जरा सभी लोग, जो 117 पार्टी सब्सक्राइब करते हैं, यह सभी लोग प्राइमरी सोर्स की तरफ को जाए, नमबर वान, हम मैनेजमेंट की जब भी बात करते हैं, हमारे सामने, जब भी कोई एक्सपर्ट, मैनेजमेंट, एक्सपर्ट का नाम आएगा, तो यूरोप प्राइमरी सोर्स को जानने वाले हमारे देश लोग थे ही नहीं, और अगर थे, तो वो सिर्फ जो है, माफ कीजेगा, संस्कृत बाषा के महा पंडित थे, मुझे तो संस्कृत नहीं आती, मैंने कभी पढ़ी नहीं है, मैंने इगीत अपर् गोरखपूर के वॉल्यम मंगवाए हैं, और वो वॉल्यम है, ये मेरी हाथ में है, इंट्ञिक ब्चु रमै रागके, इंग्लिसमें ट्रांडेशन है इन वॉल्यूम को जब मैंने पढ़ा और उरिजिनल पंच तंत्रा को मैंने पढ़ा मेरी तो आखे कुली रह गी क्योंकि ये क्या है ये है फिलोसफी पॉलिटिकल साइस पॉब्लिक अडिम स्टेशन माइनेजमेंट मॉरैलिटी वर्चू धर्मा आप किसी चीज का नाम लीज कि यह उसके महा सोर्स है यह पड़ी अफसौस की बात है कि आज करोना के टाइम पर भी हमें टीवी के अपर चबत प्रोसा गया है अला है हम किसको क्रिटिसाइज करें हम दूसरों को चाहें इतियास में जाकर जित्रा मर्जी क्रिटिसाइज कर लें लेकर आज हम जहां हैं और आगे हमें कहां जाना है, हम सब को अपने आपको जिंचोरना पड़े, ये सारे participants इस webinar में हैं, बहुत सारे लोग कॉलिज के professor है, head of the department है, मैं सबसे request करूँगा कि आप सरकार की तरफ मत देखिए, आप किसी शासंतंतर की तरफ मत देखिए, आप लोग इसी तरह के webinar, seminar अप अपने कॉलिज में शुरू करने का बीड़ा उठाइए, आप बच्चों को पंचतंतरा की कहानिया मत सुनाइए, पंचतंतरा की कहानियों के पीछे जो छपी हुई philosophy है, जो इसमें management के principles हैं, उनको उबार कर सामने लेकर आइए, इससे यही अगर आप अपने lifetime में कर लेंग तो समझ लीजिए कि समाज में एक लहर जो है वो चलनी शुरू हो, मैं इस चीज में यकीन करता हूँ, आशुत्योष जी ने एक history of Hindu project का जो whatsapp group बना रखता है, थो इसी मनस में भी research करने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत लंबा इतिहास है, इतने को मैं हाथ नहीं डाल है कि 1857 से onwards, हिंदूों का freedom struggle में contribution क्या रही है, अगर मैं उसको जानने की कोशिच करता हूँ, वो मेरी उंगलियों पर गिने वाने जुने वाले 5-10 नाम नहीं हैं, कम से कम 100-500 ऐसे नाम हैं, जिनके बारे मुझे पता ही नहीं था, कि हिंदोस्तान की freedom struggle में 1857 से लेकर 1907 तब इन 1.5-200 personalities का रो रहा है, मुझे तो मालूम ही नहीं था, अगर मुझे नहीं मालूम है, तो आज स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को क्या इत्यास मालूम हो, हमें थोड़ा सा हम सब को जो है, जागरूत्ता की तरफ को चलना चाहिएगा, इसलिए ये आज जो webinar हो रहा ह सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, संजीव जी आपने ये जो भीडा उठाया है, ये मैं देख रहा हूँ कि बहुत ही जल्दी इसकी ब्रांच जगा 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 लगती जा रही है, आप different dimensions जो रमायना के निकाल कर webinar कर रहे हैं, उससे 100% लोगों को एक बात, हलाकि मेरी एक presentation थी, लेकर मैं अपनी presentation से satisfied नहीं था, मैं बाद में सोलता रहा, सोलता रहा, अगर ये मैं comparison कर रहा हूँ, तो उस वक्त constitute assembly के लोगों ने, जिनके सामने 4000 पुरान साल पुराना इतिहास था, उन्हों ने इन features को क्यों नहीं उसमें डिद डाला, क्यों न समस्या तो बड़ी घंबी रही है, लेकिन मैं फाजी आदमी हूँ, तो वो पीछे की तरफ को कम जाता हूँ, आगे की तरफ को अगले मोर्चे पर जादा जाता हूँ, आगे हमें क्या करना है, इसलिए सबसे पहला धन्यवाद संजीब जी का, आशुतोष जी, आपने ये जो वेबिनार का एक कड़ी उठाई हुई है, इस कड़ी में ये जो आज का वेबिनार है, मुझे उमीद है, ये सबसे बड़िया वेबिनार रहा है, क्योंकि इसने लोगों की आखे को दी हूँ, जवाला नेरू की डिस्क्रिवरी अप इंडिया, मैंने आज से 35 साल पढ़ मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरे लिए ये बहुत फायदेमाद होने जा रहा है, क्योंकि मैं स्वैं को अपने आप एक इध्यास को अलग तरह से देखने जा रहा है, इसको इसी तरह से जारी रखेगा, और जैसा आपने कहा कि हिस्ट्री और लेंगुज और कुछ एक और आपने भी मेंशिन किया हुआ है, समय की जूरत है कि उन वेबिनार्स को भी आने वाले समय में जल्दी से जल्दी किया जाए, आपका बहुत-बहुत धन्यवास, जॉक्टर को आप, क्या कहूं आपके बारे में, आपका आप इतनी फास्ट बोर रहे थे, मैं सिर्फ तीज चार ही किताबों के नाम नोट कर पाया, अगर आप मेरे को अपना इमेल डाल देंगे, तो मैं चाहूं कर पाया, लेकिन आपने जिस तरह से इस सारी चीज़ों का एक फॉलिस्टिक व्यू लेगा है, उस फॉलिस्टिक व्यू से पता चलता है, कि इतिहास के साथ इस्टॉर अब थोड़ा सा मैं इसमें से मेंशन करना चाहूंगा, उसके बाद, उसके बाद, उसको ही मान लेते हैं रख ली कि वहां से मौहमडन्स का अटैक चुरू हो गया, उससे पहले, उससे पहले का सारा का सारा पीरियड, चारह जार साल पुराना गोल्डन एरा माना जाए, हम गोल्डन एरा के उपर हम मान लेते हैं कि एक ग्रहन लगिया था, ओ ग्रहन एक हजार साल का था, आएए हम सब मिलकर उस ग्रहन को हटाने की कोशिश करते हैं, ताके उन सारी चीजों को जो चुपी हुई हैं, और मैं एक सिंटेंस जो हमेशा बोलता हूँ, यह क्या है, यह ह खुद अपने हाथों से डाल कर उनको कबर के नीचे दफना कर रखता हुआ है, उसको हटाएं, उसको निकालें, और पॉल साब आपने जिस तरह से हिस्ट्राइकल प्रस्पेक्टिव दिया है, आपने यह फैक्स बताए हैं, और आपने यह सारे इशू को एक ब्रॉड वर् प्रफेसर काशिना जी नहीं जोड़ पाए हैं, अगर वो जोड़ते तो बहुत अच्छा होता हम उनके विचारों से और हमें नौरेज मिलती, हमें शिच्छा मिलती, फिर भी इन एपसेंशिया मैं उनका भी बहुत-बहुत दन्या बात करता हूँ, और फाइनली ओल दाप मैं बड़ी देर से जो है शुरू से आपके कमेंस देंगे, बहुत अच्छा मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, या इसी तरह की मोहिम को इस तरह के वैबिनर्स को अपने कॉलेजिस में कीजिए, विगॉज सम आप दा पीपल डेमाचल के महराष्ट्रा से हैं, एक दो साउस से भी हैं, अगर आप हर जगा पर इस तरह की वैबिनर करेंगे, जिसमें नीराजी जैसे परिसनेलटिस, ड़कर ऑशुतर जैसे लोगों को इनवाल्व करेंगे, तो एक जो एक विचार का, जो जुछ को जुसको कहते कि उसका वाइरस है, विचारों का वाइरस हमारे तो मैं निरे जी का धन्यवाद तो मैंने सबसे पहले किया और नीरे जी का धन्यवाद तो हमेशा करता ही आएंगे लेकिन आज नीरे जी आपने एक डिफरेंट डाइमेंशन की है और यह जो आपने स्लाइड में दिखाया था उस स्लाइड से जो है हमें इतनी जानकारी मिली है कि आपका दन्यवाद तो पर्मनेट दन्यवाद है वो कहने की जूड़ती नहीं है इस वेबिनार के अपने विचार गोश्ठी के अपनी एक मर्यादा होती है इन सब शब्दों के साथ आप सब का आभार करने से पूर्व मैं दो सूचनाएं देना चाहता हूं जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि यह कोई अंतिम वेबिनार नहीं है इसके अगली कड़ी को हम देखते हैं कि history और language की इतिहास की भाषा किस तरह की प्रियोग की गई है मुझे लगता है इसके उपर हम दुबारा से बातचीत करेंगे और मैं आप लोगों को कल के लिए भी आमंत्रित करना चाहूंगा कल हमारा और वेबिनार है इसी लिंक के उपर और वो है वैदिक medical astrology के उपर है और उसमें issues क्या है और उसकी possibilities क्या है कि किस तरह से medical astrology जो है वो प्रभावी है और किस तरह से वो accurate उसमें कई के चीज़ों को deal किया जाता है उस सब्सक्राइब के उपर है कल इसी टाइम के साड़े दस की विदे है आप लोग थोड़ा सा अगर चाहें तो एक ग्रूप जासा create करें इतिहास का कोई भी कर सकता है तो हम जो है कम से कम एक जैसे लोग जोड़ने तो शुरू हो और उसमें आप मेंसे किसी की कोई जूची हो इस तरह का काम करने पर हिंदू का इतिहास लिखने को उपर अगर दिरूची हो तो आप हमें संपर्क करें हमें अपना आर्टिकल भेजें लेकिन ध्यान रखे कि हम हिंदूइजम की बात नहीं कर रहे हैं मेरा हिंदूजम से ताथपर्य नहीं है, भी हिस्ट्री ऑफ हिंदू का मतलब है कि वैदिक काल में हिंदू हिस्ट्री क्या रही है। तो हिंदू हिस्ट्री हमें चाहिए एंशिंट, मिडीवर और मॉडर्न हिंदू आ時 उसके उपर अगर आप कुछ लिग सकते हैं हम उसको पब्लिश भी करें और जो सहीवव और समर्थन अपेक्षित होगा वो भी आप लोगों को हम प्रवाइट करेंगे और यदि आप में कोई इनिशेटिव लेकर के ऐसा कोई वेबिनार करें मैं तो करूंगा ही लेकिन यदि आप अपनी संस्था की ओर से करते हैं तो उ पुनेवाद ज्यापित करता हूं आप लोगों ने ध्यारे पूर्वात खुना और उसको एप्रिशेट भी किया और ध्यान रिखिए कि अपनी संस्कृतिक उन मुल्यों को पहचानने का प्रयास करें संस्कृतिक का चोटा सा हिस्सा है संस्कृति बहुत बड़ी थो क्रिपया उन्हें को पहचाने अपने करने का प्रक्रिया है और हमारे साथ जुड़े रहें अगले कई सेमिनार्स के लिए हम निरंतर जारी रखेंगे और इनी सब शब्दों के साथ आप सब का आभार आप मीटिंग छोड़ सकते हैं और मीटिंग छोड़ने से पहले अपना लिंक ज़रूर भर दीजेगा ताकि इस शर्टिकेट आपको दोपहर के बाद शांट किसी वक्ति को जाएगा आप सब ही को बहुत बहुत आभार आप सब आभार आपको